से सपोज मेरा डेटा एक पर्टिक्लर नमबर XI के आसपास गुजर रहा है वो XI तो नहीं है हर बार लेकिन कुछ बार XY, XI और कुछ उसके आसपास तो भी से डेटा इस डिस्पर्जड हम कहते हैं कि डेटा डिस्पर्जड है अब इसकी डिगरी ओफ मेजरमेंट के कितना जादा डिस्पर्जड है मतलब डेटा कम स्टैगर्ड है या बहुत जादा स्टैगर्ड है इस इस हाई डिगरी ओफ स्टैगर्नेस और इस लो डिगरी ओफ स्टैगर्नेस So this measurement of this degree of staggerness is known as dispersion Dispersion calculate करने के लिए हमारे पास various formulas है Like variance, standard deviation, mean deviation and so on